हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताने वाली हूँ DIY शैंपू जो आप खुद अपने हाथों से बना सकते हैं अगर आप केमिकल्स पसंद नहीं करते हैं और केमिकली इनफ्यूस शैंपू नहीं उस करना चाहते हैं तो यह बहुत ही अच्छा शैंपू है जो आपके बालों को कंडिशन भी करेगा और वाश भी करेगा तो इसके लिए हमको लगने वाले हैं इंग्रीडियन्स यह है शीका काई पाउडर सॉरी अच्छली मैंने इससे हम बेकिंग पाउडर केस में डाल दिया है बट यह शीका काई पाउडर है फिर आपको लगने वाला है आमला यह हो गए इंग्रीडियन्स अब इसे बनाना कैसे है फिर्स्ट आपको लेना है रीथा पावडर चुकी वन हीप टीश्पून ओफ रीथा पावडर देन वन टीश्पून ओफ आमला पावडर अगर आप कम भी डाले तो भी कोई इस्यू नहीं है थर्ड इंग्रीडियन्स आपको लेना है शिका काई पावडर जो की थोड़ा ज्यादा हीप लेना है अब तीनों पावडर को अच्छे से मिक्स करना है यह जब अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तो इसमें एड़ करना है अपको पानी पानी अब इस तरीके से एड़ करें दीरे दीरे हाथ घुमाते हुए इस मिक्स्चर को अच्छे से मिक्स करें और जो भी लंप्स है घटा दे थोड़ा सा मैसी प्रोसीजर है अब इसको लादर पाना शिरू हो गया है इसमें जो शिका का ही पावडर है वो इसे जाग देती है अब इसमें पानी क्वान्टिटी बढ़ा सकते हैं इस तरीके का ये आपका शैंपू तयार हो जाता है अब इस तरीके की बॉटल आप परचेस कर सकते हैं मार्केट में आपको फिर इस मिक्ष्चर को इस बॉटल में ट्रांसफर करना है और इस नूप की मादद से आप अपने रूट्स को ऐसे लगाए और अपने बालों कर भी ये ऐसे डाल दे ये काफी एजी होता है प्रोसीजर इस तरीका बॉटल आप लेकर आ सकते है और फिर आप इस शैंपू को इसमें ट्रांसफर करके यूज कर सकते है एक बहुत ही अच्छा शैंपू है प्लस इसमें ना कोई केमिकल्स है ना कोई यूनो हामफुल फ्रेग्रेंस या कोई भी ऐसी हामफुल चीज नहीं है 100% प्यूर नाच्रल पारविन फ्री है आपको ये पाउडर कहीं भी मिल थैंक यू वेरी मच्छ